हेलो दोस्तों, री हिंदी ट्रिक यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। यदि आपने अभी तक मेरे चैनल री हिंदी ट्रिक को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज मैं आपको इस video में बताने वाला हूं कि एंड्रॉयड मोबाइल में किसी भी ऐप को हाइड कैसे कर सकते हैं। हाइड मतलब दोस्तों, हम ऐप मेनू से किसी भी ऐप को छुपा सकते हैं जो किसी को दिखाई ना दे। तो दोस्तों, वैसे तो नॉर्मली एंड्रॉयड मोबाइल में यह फीचर होता नहीं है, पर यदि हम अपने मोबाइल में कुछ कस्टम लॉन्चर यूज करें तो <coughs> किसी भी ऐप को हाइड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं किसी भी ऐप को किस प्रकार से हाइड कर सकते हैं। उसके लिए आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर पर जाना है और बज लॉन्चर नाम का एक ऐप डाउनलोड करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये बज लॉन्चर ऐप दिखाई दे रहा है, इसको ही आपको डाउनलोड करना है। जब प्ले स्टोर से आप बज लॉन्चर ऐप को डाउनलोड कर लें तो आप बज लॉन्चर ऐप को ओपन करें और लॉन्चर को अपने मोबाइल में सेट करें। क्लिक, अभी ओपन हो चुका है बज लॉन्चर। अब जब आप ऐप मेनू में जाएंगे तो आपको बहुत सारे, आप देख सकते हैं यहाँ बहुत सारे apps दिखाई दे रहे हैं। अब हम यदि चाहें तो यहाँ से कुछ apps को हाइड कर सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल, अभी तो मेरे पास खैर कोई गेम वगैरह नहीं है, पर कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ लोग गेम खेलना बहुत पसंद करते हैं, जिससे उनके पास बहुत सारे गेम भी इंस्टॉल होते हैं और दूसरे लोग भी उनको परेशान करते हैं कि भाई एक दो गेम खेलने को दे दो। पर यदि उससे बचना है तो हम मोबाइल के apps को हाइड कर सकते हैं, गेम्स को। पर यदि मेरे पास कोई पॉपुलर ऐप हो, जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल video player या फिर you cam perfect, एक कैमरा है, अच्छी फ़ोटो आती है इससे, या माई एयरटेल ऐप, मैं यदि इनमें से कोई भी ऐप को हाइड करना चाहूँ तो बड़ी ईज़िली से कर सकता हूँ। तो मोबाइल ऐप को हाइड करने के लिए आपको सबसे पहले बज लॉन्चर को ओपन करने के बाद ऐप मेनू पर जाना है। ऐप मेनू पर क्लिक करने के बाद अब आपको जो भी ऐप को हाइड करना है उसको थोड़ी देर प्रेस करके रखें। चलिए दोस्तों, माई एयरटेल ऐप में थोड़ी देर प्रेस करके रखते हैं। अब आप यहाँ देख सकते हैं तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, अनइंस्टॉल, हाइड, ऐप इन्फो। तो हम हाइड पर क्लिक करते हैं तो ऐप हाइड हो जाएगा। देखिए दोस्तों, अब वहाँ से ऐप हट चुका है और हाइड हो गया है। अब वो कहीं पर भी नहीं दिखाई देगा, यहाँ भी नहीं है, यहाँ भी नहीं है, यहाँ भी नहीं है, यहाँ था तो वो यहाँ से हट गया है और हाइड हो चुका है। अब हाइड ऐप को देखने के लिए करना क्या है, आपको बज लॉन्चर में ऐप मेनू ओपन करना है। ऐप मेनू ओपन होने के बाद आपको यहाँ ऊपर राइट साइड में 3 डॉट दिखाई दे रही है जो मेनू कहलाता है, वो मेनू पर क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं सेकंड ऑप्शन Hide app, तो आप Hide apps पर क्लिक करें। अब आप देख सकते हैं यहाँ माई एयरटेल पर टिक का निशान है, तो हम इसको एक बार टिक करके अनसेलेक्ट कर देते हैं और ओके पर क्लिक करते हैं, जिससे वो अनहाइड हो जाएगा। ये देख लीजिए दोस्तों, ये अब यहाँ पर आ चुका है। यदि हमको एक एक हाइड नहीं करना है और 5-6 या सारे ऐप एक साथ हाइड करना है तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले ऐप मेनू में जाके 3 डॉट मेनू पर क्लिक करना है और Hide apps पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको जो भी ऐप को हाइड करना है, इतने सारे यहाँ पर बहुत सारे ऐप दिखाई दे रहे हैं, आप उन सबको सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर सिर्फ 5 ऐप ही ऑन रहने दूंगा दोस्तों, एक साथ सभी को हाइड कर देते हैं। अभी मैं इतने ऐप बस रहने देता हूँ। ओके, तो दोस्तों सभी के सभी ऐप हाइड हो चुके हैं, सिर्फ इतने ही ऐप शो हो रहे हैं। आप देख सकते हैं, आप भी इसी प्रकार अपने एंड्रॉयड मोबाइल में ऐप को हाइड कर सकते हैं। दोस्तों यदि आपको बज लॉन्चर यदि पसंद ना आए तो मैं आपको एक और फीचर बता रहा हूँ, एक और लॉन्चर जो बहुत ही अच्छा है। उसमें आप पासवर्ड भी सेट कर सकते हैं, पैटर्न लॉक वगैरह, जिससे आपके हाइड ऐप सिक्योर भी रह सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैं जो हाइड किए थे उनको अनहाइड कर देता हूँ।
पैसे तो मैं दे आई। अब 100 ग्राम ब्रुक बॉन्ड रेड लेबल सिर्फ 30 रुपए में। तो पैसे बचाइए, अपनापन बढ़ाइए। मैं चाहे कुछ भी कर लूं, पर वो कभी मुझे नोटिस नहीं करते। फिर मैंने कुछ ऐसा ट्राई किया जो मेरे लिए सबसे बड़ा चेंज था। बजाज नो मास्क अपनाया। इसका आयुर्वेदिक काम करना शुरू करे पहले दिन से। मार्क्स कम हुए, स्किन टोन इवन हुई और फिर
अभी मेरे सारे ऐप मेनू में आ चुके हैं। तो दोस्तों आपको दूसरा लॉन्चर यूज करने के लिए प्ले स्टोर पर जाकर गो लॉन्चर ऐप को डाउनलोड करना होगा। अभी मेरे पास ऑलरेडी डाउनलोडेड है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ऊपर गो लॉन्चर जेट, ये आप देख सकते हैं मैंने अभी इसको उठा रखा हूँ, गो लॉन्चर जेट। आप गो लॉन्चर को डाउनलोड करें और डाउनलोड इंस्टॉल हो जाने के बाद गो लॉन्चर को ओपन करें। तो चलिए दोस्तों ओपन करते हैं और इसके कुछ फीचर्स के बारे में जानते हैं कि कैसे इसको यूज कर सकते हैं। क्लिक करते हैं दोस्तों गो लॉन्चर पर। अभी गो लॉन्चर पहले से ओपन नहीं था, इसलिए फर्स्ट टाइम ओपन होने के लिए थोड़ा सा टाइम लगेगा।
दुगनी मेहनत तो लगेगी, पर इसके लिए वीर है। नया एक्टिव वीर 2 in 1।
अब हमको गो लॉन्चर ओपन करने के लिए एंजॉय पर क्लिक करते हैं, तो एंजॉय पर क्लिक कर देते हैं।
2 in 1।
अभी आप देख सकते हैं मोबाइल की स्क्रीन चेंज हो गई है, थोड़ी गो लॉन्चर के जैसे हो गई है। यहाँ पर हमारे बहुत सारे apps होंगे
अब आपके चेहरे के लिए खास देखभाल। नया डव फेस वॉश बार अब सिर्फ 10 रुपए में। इसका 1/4 मॉइस्चराइजर
और दोस्तों गो लॉन्चर में बहुत सारे थीम्स भी होते हैं जो हम थीम डाउनलोड करके अपनी होम स्क्रीन और ऐप मेनू स्क्रीन को बहुत अच्छा बना सकते हैं चेंज करके। तो दोस्तों सबसे पहले हमें
100 तरह के दाग और बचाए 100
यहाँ पर App hide करना है। तो आपको सबसे पहले अपने मोबाइल के गो लॉन्चर सेट करने के बाद ऐप मेनू ओपन करना है। ऐप मेनू ओपन हो जाने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ ऊपर की ओर स्वाइप करना है, बिना कहीं क्लिक किए ऊपर की ओर स्वाइप करना है। जैसे मैंने जैसे ही ऊपर की ओर स्वाइप किया तो आप देख सकते हैं यहाँ Hide app का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है। अब मैं Hide app पर क्लिक कर देता हूँ। Hide app पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ से मेरे को पासवर्ड सेट करने को बोला जा रहा है, अनलॉक पैटर्न सेटिंग। दोस्तों तो हम यहाँ कुछ पासवर्ड डाल देते हैं, पैटर्न लॉक जो आपको याद रहे ऐसा ही डालना है। तो मैं अभी एक सिंपल सा लॉक डाल दे रहा हूँ। नेक्स्ट, एक बार और, ओके, ईमेल,
तो भर से डेली डैड आर्ग्यू कर रहे हैं और तू भी नहीं है टीम में। लो बेबी को हेलो बोलो।
वो अपने आप से कट गया है दोस्तों अभी फ़िलहाल। तो अभी फिर से हम Hide app पर जाते हैं,
लगता है कि मैं घर फेस राइट लेफ्ट। शहर जाकर तेरी स्किन और भी निखरती जा रही है। कैसे? रोज नेचर का dose. Citra pearl fair face cream, जिसमें है कोरियन पिंक पर्ल्स और फेरस विटामिन्स, जो आपकी त्वचा को दे
यहाँ ईमेल आईडी डाल देते हैं।
सिटी टॉप दोनों तेरे फेस को सूट कर रहे हैं, छोड़ना मत। Okay, Citra pearl फेस क्रीम।
एंड ओके पर क्लिक कर देते हैं। अब दोस्तों आप देख सकते हैं जो बहुत सारे ऐप दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर भी। अब जिसको भी हाइड करना चाहते हैं उसको सिलेक्ट करके ओके पर क्लिक कर देते हैं। तो चलिए दोस्तों क्रोम ब्राउज़र और क्रोम ब्राउज़र बेटा को हाइड कर देते हैं। इसको सिलेक्ट किए, इसको सिलेक्ट किए और क्लीन मास्टर को भी हाइड कर देते हैं। तो दोस्तों यह तीन ऐप हम हाइड कर रहे हैं एंड फेसबुक भी हाइड कर देते हैं। चार ऐप को हाइड करके देखते हैं और ओके पर क्लिक करते हैं। आप देख सकते हैं Hide app ये <coughs> सॉरी दोस्तों। एंड अब हमको बैक बटन पर क्लिक करना है। अब यहाँ ऐप मेनू में हमें क्रोम ब्राउज़र और क्रोम ब्राउज़र बेटा और जो भी हमने किए थे वो दिखाई नहीं देगा। अब हमको Hide app को देखने के लिए करना क्या है, सबसे पहले तो ऐप मेनू ओपन करना है। ऐप मेनू ओपन हो जाने के बाद हमको बिना कहीं क्लिक किए स्वाइप करना है ऊपर की ओर। स्वाइप करने के बाद ऑप्शन दिखाई देंगे जिसमें से हमें Hide app पर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ से Hide app चेक करने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा कि आपका पासवर्ड क्या है। यदि आप पासवर्ड गलत डाल देते हो तो गलत बताएगा, आप नहीं देख सकते हैं, ना कोई और भी देख सकता है। तो हम सही पासवर्ड डालते हैं तो हमारे Hide app दिखाई दे रहे हैं। अब यहाँ से हम कुछ भी ओपन कर सकते हैं जो भी ओपन करना चाहें। फॉर एग्ज़ाम्पल अभी फेसबुक ओपन हो चुकी है। दोस्तों यदि हमें और हाइड करना हो और ऐप, तो हमें प्लस के आइकॉन पर क्लिक करना है और सिलेक्ट कर देना है, ओके पर क्लिक करना है। अभी ये कुछ ज़्यादा ऐड हो चुके हैं। यदि इनको Hide app को अनहाइड करना है तो फिर प्लस के आइकॉन पर क्लिक करके इन्हें अनसिलेक्ट करके ओके की बटन पर क्लिक करना है, अनहाइड ऐप एंड हो जाएंगे।
पेश है नया क्लिनिक प्लस आयुर्वेदा केयर शैम्पू। इसमें है त्रिफला।
इस प्रकार से हम अपने एंड्रॉयड मोबाइल में अपनी पसंद के ऐप को या जो ऐप हम किसी को नहीं दिखाना चाहते उन ऐप को हाइड कर सकते हैं। यदि आपने अभी तक मेरे चैनल रे हिंदी ट्रिक को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें।